ये दुख खत्म काहे नहीं होता मेरे भाई, कमाल ही हो गई है। और टॉस भी जीत गए, गेंदबाजों ने अच्छा काम भी कर दिया, बाद में ड्यू भी आ गई लेकिन फिर भी रन नहीं बने। आ, मुंबई एक और मुकाबला हार गया है, कोलकाता एक और मुकाबला जीत गया, बट इंपॉर्टेंटली 12 सालों के बाद जीता है Wankhede स्टेडियम पर। आ, बना दिया है, रच दिया है इतिहास। सो वेल प्लेड KKR पर मुंबई एक और हार। Binomo presents Chopra ji cricket Chaupal में आप सभी का हाथ जोड़ के स्वागत है। I hope आप अच्छे होंगे और Telegram पे आगे होंगे। आपने मेरी फैंटेसी टीम देख ली होगी और उसमें हमने बहुत अच्छा किया क्योंकि हमारे बुमराह थे वाइस कैप्टन, हमारी टीम में मिचेल Starc थे जो किसी की टीम में नहीं थे। हार्दिक पंड्या को मैंने भी कप्तान बनाया था, बट एनी how वो भी पॉइंट्स तो देके गए हैं, हालांकि बल्लेबाजी से रन नहीं बना रहे हैं, that is the problem. But let's first talk about पहला इनिंग्स। पहले इनिंग्स के अंदर रोहित शर्मा नहीं थे। अब रोहित शर्मा क्यों नहीं थे? क्योंकि उनकी बैक में थोड़ा प्रॉब्लम था और हम आए थे Wankhede स्टेडियम पे, बहुत बैटिंग कर रहे थे पर उन्होंने कहा कि मेरी ना बैक टाइट हो रही है, तो इस वजह से वो Impact sub के रूप में आए। नमन धीर को खेलने का मौका मिलता है, मात्र तीन ओवरसीज खिलाड़ियों से उतर जाती है मुंबई इंडियंस की टीम। अमूमन आप नहीं देखते हैं ऐसा होते हुए, पर दे डिसाइड कि इस तरीके से जाना है। टॉस जीतना इंपॉर्टेंट, जीत जाते हैं, गेंदबाजी का फैसला कर लेते हैं। नुवन तुषारा शुरुआत दे देते हैं कि यार क्या बात है भाई, वाह वाह वाह, बहुत ही बढ़िया, वेल डन my friend. बड़ी कमाल की गेंदबाजी करते हैं नुवन तुषारा, विकेट चटकाते हैं शुरुआत में, फिल सॉल्ट को आउट कर देते हैं, उसके बाद श्रेयस अय्यर भी वहां आउट हो जाते हैं, एक और विकेट भी चटका दी थी उन्होंने, मतलब किसी को रन तो उन्होंने बनाने नहीं दिए ना शुरुआत में। आ, पर अंगक्रिश रघुवंशी अच्छी बैटिंग करते हैं पर वो भी आउट हो जाते हैं। आ, तो आपको लगता है सही है यार, चीजें तो बदल ही जाएंगी। आ, फिर आउट कर देते हैं पीयूष चावला, रिंकू सिंह को भी। जब वो आउट हो जाते हैं तो लगता है कि अब तो बहुत फंस गए हैं ना, सत्तावन अट्ठावन पे चार पांच आउट हो गए हैं, अब यहां से कैसे निकलेंगे। Pandey जी को लेकर आते हैं Impact sub के रूप में कि हम Impact sub जो है अभी इस्तेमाल कर लेते हैं, बाद में एक बॉलर कम मिलेगा तो कम सही यार, क्या फर्क पड़ता है, पर लेट्स स्कोर इनफ रन्स। अब उसमें भी एक बात थी कि क्या थोड़ा जल्दी कर दिया उस समय, क्योंकि ये राय हमारी थी और यही होता है जो मैच के बाद पलट के देखो तो रास्ता साफ नजर आता है रियर व्यू मिरर में। पर उस समय लगा कि रमनदीप को शायद पहले भेज देते, फिर रसल भेज देते, एंड तक रोक लेते, क्योंकि एक बॉलर शायद कम पड़ जाए सेकंड इनिंग्स में, क्योंकि ड्यू भी आती है, चेतन साकरिया के खेलने के चांस थे और शायद सेकंड इनिंग्स में बॉल टर्न ना हो क्योंकि ड्यू ना गीली गेंद, पर ना रे ना रे ना, मनीष Pandey रन बनाते हैं। Pandey जी बड़ा अच्छा खेलते हैं एक्चुअली, जितनी देर खेलते हैं बहुत अच्छा खेलते हैं। साथ में Venkatesh अय्यर, मेरे को बात मैं एक बार बोल देता हूँ प्लीज़, मैं बड़ा अच्छा लगता है मुझे बोलना कि देश है विदेश है, चर्चा है Venkatesh है। ओए होए होए, Venkatesh क्या बैटिंग करते हैं। पिछली बार जब Wankhede में खेले थे तो सौ बनाया था इन्होंने, इस बार भी उन्होंने सत्तर रन बनाए, अंत तक बेचारा लड़ता रहा, थोड़ा सा सीरियसली ले गया। वो जो हमारा बंगाली में सॉन्ग होता है ना, एकलो चल एकला चालो एकला चालो रे, तो एकला चल रहे थे पर, आ, पर चल रहे थे, टीम को लेकर गए कहां तक। पहली बार वैसे बाय the way इस सीजन में कोलकाता ऑल आउट होती है, टीम को एक मुझे तो लगा सब पार स्कोर, अब बिलो पार स्कोर तक लेकर जा पाए थे, और क्योंकि बाकी किसी का साथ मिला नहीं। आंद्रे रसल रन आउट हो जाते हैं, Hardik Pandya barring that one over जहां 20 रन देते हैं वहां उसके अलावा वो गेंदबाजी अच्छी करते हैं, 2 विकेट उनको मिलती हैं। और जसप्रीत बूम बूम बुमराह नई गेंद से अगर न्यूवन तुषारा थे तो 2 सेकंड बचत, हाँ भाई क्या यॉर्कर मारता है यार। आ, मिचेल Starc के डंडे में मारी, फिर उसके बाद जो आ, Venkatesh अय्यर के डंडे में मारी, आ, 3 विकेट वो चटका जाते हैं। I mean that was absolutely stellar. और लगा आपको कि अब मैच को ना आपने कंट्रोल कर लिया है, क्योंकि by the time I will be very honest कि जब तक वो मिड इनिंग्स हुई, हमने नीचे वो शो रहता है, आ, तो वहाँ पे अनंत त्यागी ने बताया, वो जैक ने हाथ लगा के बताया नहीं बहुत ड्यू आ चुकी है यहाँ पे, ये रन्स कम है, पर रन्स तो अगर तभी कम होते हैं जब आप कहें कि गेंदबाजों में नहीं दम है। भाई इनमें दम भी था, दमदार भी थे और जीत की हुंकार भी थी। करेक्ट है ना? Binomo ना बहुत ही रिलायबल trading प्लेटफॉर्म है। यहाँ पर आप you can immerse yourself in the world of trading और uh, थोड़ा सा एडिशनल इनकम भी आप कमा सकते हैं। Binomo is easy to start और बड़ा आसानी से आप स्टार्ट कर सकते हैं, आसानी से आप यूज कर सकते हैं, uh, जैसे वो मेरी ऑटोमेटिक कार होती है। सी सबसे पहले तो आप स्टार्ट कीजिए trading with unlimited demo account, तो उससे क्या होगा कि आप सीख जाओगे, जहां पे आप इंप्रूव कर सकते हो अपने स्किल्स और उसके बाद आप शिफ्ट हो सकते हो टू द रियल अकाउंट. ध्यान रखिएगा। और uh, मैं आपको एक एक्चुअल ट्रेड दिखा भी देता हूँ फ्रॉम अ रियल अकाउंट, एकदम रियल अकाउंट पर ट्रेड है अपना। और ये लो मैंने ओपन कर लिया है एक trade and I think that the chart will go down. मुझे लगता है नीचे जाएगा भाई, ऐसा मुझे प्रतीत हो रहा है। और ले लो भैया, प्रिडिक्शन अपनी एकदम कमाल की रही और हो गया है मुझे प्रॉफिट। प्रॉफिट, क्या बात है, क्या बात है, आई लाइक इट. प्रॉफिट हो चुका है। अब it's very easy to withdraw as well, मतलब 24/7 का कस्टमर सपोर्ट आपको अवेलेबल रहता है और आप डाउनलोड कर सकते हैं Binomo, जो कि लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में डाल रहा हूं, तो फिर ध्यान रखिएगा। देखिए सबसे पहले तो एडिशनल इनकम पॉसिबल है, दूसरी बात यह कि demo अकाउंट्स के साथ आप यूज़ कीजिए, शुरू कीजिए ताकि आप समझ जाइए कि कहाँ आप जा सकते हैं, और उसके बाद रियल अकाउंट में शिफ्ट करना है। 24/7 कस्टमर सपोर्ट का ध्यान रखना है। लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में डाल रहा हूं, डाउनलोड कर लीजिएगा। ध्यान से हमेशा इन्वेस्ट करना है अपने को, ये याद रखिए। अब इसके बाद जरा हम रन चेज की बात कर लेते हैं, क्योंकि रन चेज ऐसा लग रहा था आसान होगा, अब भाई होना चाहिए था, लॉजिक तो यही कहता है। उसी प्रकार से शुरुआत भी की, पहला ओवर तो चलो संभाल के खेल लिया वैभव अरोड़ा को, लेकिन उसके बाद मिचेल Starc आते हैं और पहली बॉल, मतलब पहली बॉल बड़ी अच्छी थी, वो अपील सी होती है, उसका कवर्स के ऊपर से जबरदस्त शॉट ईशान किशन, उसको ऐसे करो फ्लिक मारा छक्का, अरे वाह रे वाह ईशान किशन। उसके बाद डंडे में जाके लगती है बॉल और मिचेल Starc उड़ाए थे गिल्लियाँ किल्लियाँ सब कुछ। दूसरे एंड से आ, फिर वो स्पिन को जल्दी लाते हैं, ये काम करते हैं कप्तान। कप्तान इज़ ब्रिलियंट एक्चुअली. इस बार श्रेयस अय्यर की जो कप्तानी अगर आप इस मैच में देखें तो बड़ी स्पॉट ऑन थी। लेके आते हैं वरुण चक्रवर्ती को, सामने आउट हो जाते हैं, पावर प्ले के अंदर ही आउट हो जाते हैं नमन धीर। आ, बड़ा शॉट मारने का प्रयास कर रहे थे, खिलाड़ी अच्छा है पर a bad shot, a bad shot at that point in time. और आप सोच रहे हैं कि यार ये शायद इसलिए स्पिन को जल्दी ला रहे हैं क्योंकि आपके पास वो बॉल गीली होने से पहले स्पिन के ओवर निकाल लेते हैं।
बॉल गीली हुई या नहीं हुई भैया, इन स्पिनर्स को कोई फर्क नहीं पड़ा है। आ, सुनील नारायण आउट कर देते हैं कप्तान, भारतीय कप्तान रोहित शर्मा को। एंड uh, सच्ची बताओ आपको लग रहा है कि नहीं लग रहा कि जिस जिसका नाम आ गया है भारतीय टीम के अंदर फॉर द वर्ल्ड कप, उस बंदे ने मतलब Yashasvi Jaiswal is the only exception, बाकी तो कोई कुछ कर नहीं रहा है ना। मतलब आई मीन बुमराह ने भी तीन विकेट ली, ओके फाइन, सूर्य कुमार यादव ने भी अब रन बना दिया, ओके फाइन, पर you get the drift right. जब जब आप भारतीय बल्लेबाजों को, भारतीय वो जो uh, रोहित हमारे कप्तान है यार, वो आउट हो जाते हैं। लगातार चौथा इनका स्कोर है। Rajasthan, Delhi, Lucknow and now here fourth consecutive score जिसमें या इनिंग्स जिसमें रन नहीं बने हैं। तिलक वर्मा से उम्मीदें रहती हैं कि वो रन बनाएंगे, वो भी वरुण चक्रवर्ती के शिकार बन जाते हैं, उनको थोड़ा वाइड गेंद डाली जाती है, वो आउट हो जाते हैं और निहाल वडेरा को ऊपर भेज देते हैं। I think and I talk, क्योंकि हम कॉम बॉक्स पीछे हमारे, कि यार हार्दिक बैटिंग करने आओ यार, नंबर सात पे आप अपने आप को लाओगे, आठ नंबर पे टिम डेविड को लाओगे, क्यों? लेफ्ट राइट लेफ्ट राइट ठीक है यार, पर लेफ्ट राइट अगर नहीं होगा तो क्या करोगे, मतलब बैटिंग करने नहीं आओगे क्या? I was a little disappointed. मुझे लगा बैटिंग करने उनको ऊपर आना चाहिए, सूर्य के साथ एक अच्छी लंबी साझेदारी रचनी चाहिए, क्योंकि सूर्य अच्छा खेल रहे थे एक्चुअली, तो थैंक गॉड फॉर दैट कि आ, कोई तो है जो मतलब भारत के लिए सेलेक्ट भी हुए हैं वर्ल्ड कप में और वो अच्छा भी खेल रहे हैं। तो सूर्य दादा आ, सूर्य दादा ने अच्छी बैटिंग की, जब तक वो खेले बहुत बढ़िया खेल रहे थे, अच्छे उनके। फिर वो सूर्य नमस्कार वाले कुछ शॉट्स होते हैं जिनको देख के आपका दिल कहता है वाह यार क्या खेल रहा है यार, आ, तो वो पारी बड़ी अच्छी खेलते हैं जब तक मौजूद रहते हैं, लेकिन जब वो आउट होते हैं, हार्दिक पांड्या ऑलरेडी आउट हो चुके हैं by the way, Andre Russell दो विकेट चटकाते हैं और हार्दिक पांड्या से भी मतलब ये मानना पड़ेगा कि बैटिंग ना जम नहीं रही है। गेंदबाजी में फिर भी बेहतर बॉलिंग करनी शुरू कर दी है, पर बैटिंग की तो बड़ी हैंडफुल ऑफ इनिंग्स हैं इस पूरे टूर्नामेंट में इस साल जिसमें एक्चुअली में अच्छे से बैटिंग की हो, वो भी आउट हो जाते हैं। टिम डेविड टीम को जीवित रखते हैं थोड़ी देर तक, पर फिर आते हैं मिचेल Starc. हाँ वैसे तो आठ ओवर की spin, 44 runs, 4 wickets, almost identical bowling, almost क्या आइडेंटिकल ही थे ना एक्चुअली, मेरे हाथ में स्कोर बोर्ड नहीं है पर uh, आपके पास होगा सामने अपडेटेड एकदम, तो उसमें देख लीजिएगा। आई थिंक आइडेंटिकल थे, आठ ओवर चवालीस रन और बाईस बाईस दोनों ने दिए, दो दो विकेट दोनों ने चटकाई, सुनील नारायण एंड वरुण चक्रवर्ती, पर मिचेल Starc आते हैं बाद में। एक छक्का तो लगा देते हैं टिम डेविड, लेकिन उसके बाद वो आउट होते हैं, सामने श्रेयस कैच पकड़ते हैं, अगली गेंद पे डन वो कैच पकड़वाते हैं, वहां पे पीयूष चावला आउट होते हैं, उसके बाद डंडे पे गेंद मारते हैं आखिरी, and he says that's it, game set and match, we are done and dusted. बहुत ही कमाल का ये अंत में मैं एक्चुअली डिफेंड करता हुआ मैच जीतना ये मुश्किल होता है। आ, एक ये चेन्नई ने यहाँ डिफेंड किया था, पर वो बहुत बड़ा टोटल डिफेंड किया था यहीं पे जहाँ मुंबई में आ, वान रोहित ने सौ बनाया था। लेकिन यहाँ पर जिस तरीके से कोलकाता ने डिफेंड किया विद ओनली फाइव बॉलर्स, क्योंकि छठा था नहीं ना, छठे का इस्तेमाल नहीं कर सकते क्योंकि Pandey जी से आपने ऑलरेडी करा लिया है, वो कहते हैं Impact sub के रूप में इस्तेमाल कर चुके हैं, तो Well done. R R, K K R ये दोनों करेंगे क्वालिफाई, और एक्चुअली वन एंड टू पे करना चाहिए क्योंकि जिस तरीके की Cricket खेल रहे हैं, I think they deserve two bites at the cherry and maybe a place in the finals. That's what I am thinking. मुझे ऐसा लगता है, आपको क्या लगता है जरूर बताइएगा मुझे। और Binomo का लिंक मैं यहाँ डाल रहा हूँ, please do check it out. और uh, जो demo अकाउंट्स होते हैं फ्री के होते हैं, प्लीज़ आप वहाँ पे अपनी प्रैक्टिस कीजिए ताकि आप अच्छे से ट्रेड uh, कर सकें, इन्वेस्ट कर सकें। So do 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 use your brains quite well. और like share subscribe comment notification घंटी आप ज़रूर बजाइएगा और Telegram चैनल पे आ जाइएगा क्योंकि फैंटेसी में कल तो हमने इस वाले मैच में अच्छा किया, बहुत अच्छा किया। और आज का जो शाम का मैच है, है ना, है ना मैच, राइट, जीटी वर्सेस नहीं आरसीबी वर्सेस जीटी, उसका भी हम Preview कर चुके हैं। उसमें हमने फाफ का एक बड़ा अच्छा सा इंसाइडर किया, check that out as well, वो भी है चैनल पर।
Start the trading adventure with Binomo now. Believe in yourself and achieve your goals.